नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बता दें कि आज रात्ते के 12 बजेशे माल लक्षमी और भगवान श्रिदेव चले आपकी राशी में और दोस्वों आने वाले 365 दिनों तक आप शबी की जुनकाल में आपके 6 बड़े में आ गया है जिए दोस्वों आपको बिता दें कि अब आपके जीवनकाल के शब से बड़े शपने शच होने वाले ही जो शपना आपके पूरे जिंदगी भर आप उन्हें याद रखेंगी जिए कोई छोटा शपना नहीं है जिनें लेकर आपको शपने में भी नहीं सोच दोस्वों आपको बता दें कि पिछले कई शमेश से आपके जुनकाल में बहुत शारे से मौके आए हैं लेकिन दोस्वों उस मोके पर खरे नव उतरने के कारण दोस्वों जाने जाने में कुछ यसी गलती हो जाती है जिनके कारण आपके बिरुद्रीवर्प के लोग आप वह आप शबी की जुनकाल में पूर नत्ह आपकी जीवन को बदल दी ज्यां दोस्तों तो याश में कुछ विश्यस बातों का भी ध्यान रखना है तो दोस्तों आज की वीडियो को बिल्कुल ही मीशना करें और सुरू से लेकर अंसा तक ध्यान सी देखिएगा दोस्तों इसम श्रवी को जानना बहुत ही जरूरी है उसे पहले दोस्तों जो भी भगवान शुनदेव और मालक्ष्मी के सच्चे भगते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मालक्ष्मी जय श्रीदेव जरूर लिखेगा बगवान शुनदेव और मालक्ष्मी का रश्य महस्रबाद उब यह भपकर हो ga जिवन काल के और कर आपके खत्मों की भगवान शुनदेव और मालक्ष्मी हैं जब आपकी राशिव में चले हं तो दो lleva आपके जुन काल में आपको कौन-कौन को कुक्षी मिलने वाली है तो दोसों आपके जुनकाल की शारी परिशानियां खत्म हो जाएंगी और मालक्षी में भगवान शुन्देव का शुन्देव और मालक्षी में आपके कुंडली में त्रिक ग्रही योग का निर्मान होने वाले हैं और दोसों इनके शिर्वाशी आप शिवी की जुनकाल में बहुती बड़ा चमतकार इन दिनों होने वाले हैं जिया दोसों आप शिवी को बता दें कि नी जी या फिर वह शाइक कामों में आ रहे ही रुकाउटें अब दूर हो जाएंगी आपको बता दें कि अधिकतर शिमी परिवार के शाथ अराम तदर मुनरंजन में वैतित होगा आपसे समाजिश बहत्रिन होने शे घर का मोहल भीया शिमी पोजिटिव बना रहेगा बगवान शिमी और मालक्षमी के शिरबाश शे आर्थिक दिरिश्टे चे आपके लिए आने वाला श्रमे बहुत यादा अनुकुल रहने वाले हैं जिया दोसों हम आप श्रिवी को बता दें कि बगवान श्रिणदेव और मालक्षमी का एशा चमतकार आप श्रिवी के जुनकाल पे होंगे उनका मन बहुत यदा प्रशन रहेगा और दोसों यह श्रिणदेव और मालक्षमी और बगवान श्रिणदेव का श्रिवाद आप श्रिवी के शात है ज्या दोसों लुए वी जुनकाल में बहुती बड़ा स्वमतकार करने वाले है ज्या दोसों उन में आपको बहुत यदा लाव यश्मी मिलने वाला है क्यों दोस्तों श्वेंग मालक्षमी और भगवान शुन्देव के शिर्वाशी मीडिया मार्केटिंग ओनलाइन आदे जिसी गत्विदियों पर थोड़ा ध्यान रखें आपको बताते कि इनमें आपको बहुत यदा धनलाब मिलने की शंभावन नहीं बन रही है आपके लिए यश्मी फायदेमित पस्ततियां बना रही है मेहनत का पुरा फल मिलेगा कोई महत्मों सुझना भी आपको मिलने की शंभावना बन रही है बगवान शुन्देव और मालक्षमी के शिर्वाशी अब आपके जुनकाल की शारी बढ़ाएं खत् तो दोस्तों उन्हें शुलजाने का उत्तम शमय आगया है क्योंकि यश्मी मालक्षमी और वगवान शुन्देव का शिर्वाद आप शिर्वाद आप शिर्वी के शाथ है जिया दोस्तों आप शिर्वी को बता दें कि विदेज जाने के लिए जो भी कोशिस कर रही थे दो दोस्तों उनलों को शुजना मिल सकती है इस्टुडेन को केरिया से जुड़ी शमश्याओं शेयास में राहत मिलेगा जिसे दोस्तों आप बहुत इदर प्रेशन होंगे मालक्षमी का शिर्वाद और भगवान शिर्डेव का शाथ आप शिर्वी की जुनकाल प्रेशा होगा क श्वास्त में भी आपको बहुत याचा शुदार देखने को मिलें कि कोई भी लिया गया जरूरी फैसला भुष में फाइदमन शाबित होने वाला है इसलिए दोस्तों याश्मी बिल्कुल भी कोई गलती ना करें और शमय शमय पर आप कोई अच्छी सोच जरूरू के जिस मंत्र का जाब करते रहें जैंदो सों मालक्षमी और बहुन शंडेव का शब्से मेहत पुन मंत्र है तो दोस्तों शुवा स्वय शाम-दिन-रात जब होश्ट के दिन में शमय निकाल कर इन मंत्रों का मात नजाब करने से आप शिवी के जुनकाल में बगवान शिण्डेब और मालक्षमी की अश्रीम किरपा प्राप्त होती रहेंगी जे दोसों शादी साथ आपको बता दें कि शिवी कारिक को करने से पहले उसके सभी पहलों प प्राप्ति होगी कि पुराने जगडे के सुल्जाने से मानशक्त सामती आपको प्राप्त होगा क्यों दोसों यश्में उनके मन में श्वेंग भगवान शिण्डेव और मालक्षमी एश्रा इक्चा सकती प्रकट करेंगे कि आपके परती उनकी इशारी दुष्ट श्रमाधान भी होगा, आपको प्रतादे कि एश्मे मालक्षमी और बगवान शिण्डेव के श्रिवाजशे आपके कुंडली में बिरजमान होने के कारण आपके ग्रह गोजर भी आपके पक्षमी होने वाले हैं, आपको प्रतादे कि लावदाय के उजनाई बनेंगी और किरियानमित भी होंगी अपने शंपर्क शुत्रों को और अधिक मजबूत बनाएं कुल मलाकर खुशी और शंतोस ब्राद दिन वहतित होगा जिया दोसों आपको बताया कि अश्मे महालक्षमी के अश्रिवाद से बगवान शुनदेप के शाथ से घर के वरिश रदिश्यों क केस ने और अश्रिवाद से परिवार में शुकद और अनुशासित माहौल बना रहेगा अर्थिक मामलों को मजबूत करने के लिए यह जो समय होगा आप शुभी के लिए बहुत ही सुब समय होगा बहुत ही लाभकारी शहमे होगा धारमेग शंच्ताओं शमदी गतवदि आते जब दो देवी देवकता आपके कुंडली पर विराजमान हो जाए आपके राशी पर आजाए ज्यादोसों याश्मी रिष्टेदारों शुष्टेदारों कि शुष्टेदार के यहां धार्मिक उत्सव में जाने का प्रूर्यम भी बनेगा कई फर्शा हुआ प्रशा मिलने शेयर आरतिक सती और अधिक बहतर होंगी क्यों दोस्तों मालक्षमी का अश्रवाद यश्मी आपके जुनकाल पर रहे है तो दोस्तों धन की आवक भी यश्मी आपकी बढ़ने वाली है। पेछेसे से जुरी शमर्शाहीं भी यश्मी आपके खत्म होने वाले ह जिया दोस्तों हम आप शुब बता दे कि भगवान शुन्देब और मालक्षमी का एशा अशिरवात आप शुब के जुनकाल पर होगा कि घर के बदलाव शुमदी जनाई बन रहे हैं तो दोस्तों वह यश्मे शंपन होंगे और उन्हें जनाओं में आपको शबलता प्राप् मिलेगा इनमें आपको बता दें कि दोस्तों भगवान शुन्देव और मालक्षमी के आपकी राजशे पर बिरजमान होने के कारण शोच समझकर आपका लिया गया निरले कोई भाईश में नए रास्ते खोलेगा जिया दोस्तों शुब घर के अनुभी व्यक्तियों की शला अवश लें क्योंकि दोस्तों अनभी वे जो व्यक्ति हों भगवान के ही श्रमान है उनमें भगवान का ही वास्च है तो दोस्तों बड़ों का बात आप बिल्कुल ही ना कटें श्रंदान के दरफशे कोई शुबर समझार मिलने श्रे गर में उत्ता बरा महौल भी रहशकत है दोस्तों लोन लेने की युजना अगर बनाए हैं तो दोस्तों चिंता ना करें जिसकार के लिए आप लोन ले रहे हैं वह लाबदाएक शाब्त होगा या श्रमाई गरश्तितियां आपको या शंकेत दे रही है कि अपने वित्योजनाव शंबंदी कारियों पर ध्यान के रहेंगे और अपने अंदर एक नई उड़्जा का भी आप शुनसार याश्मी महशुष करने वाले हैं क्योंकि दोस्तों बगवान श्रिणदेप का शिरबात आप शिभी के शाथ रहेगा आपको बता दे कि दोस्तों याश्मी बगवान श्रिणदेप कहते हैं कि कुछ ब भूल कर भी इसे इंसान पर विश्वास न करें जिसका अशर आपकी परिवार पर भी परशुकता है बच्चे पढ़ाई पर धियान दें यह आपके लिए बहुत ज़्यदा लाबगार श्रिणदेप के शिरबाचे आने मले श्रिणदेप में आपका जो लव लाइप का जी जाओं का हल आपको प्रयाप्त होगा श्राति मालक्षमी और भगवान श्रिणदेप के श्रवात जाने वाले श्रमे में भी आपका स्वास्त बहुत ही मजबुत रहेगा कभी-कभी आपकी विच्टेद मालशिक इस्तिति का नकार्त में पर्वाव आपकी कारियों के शाथ आप शाथ अपने श्वास्त का ध्यान रखना है योगा वैयान या फिर मेटेशन पर ध्यान देना इनसे आपकी मानशिक शानती बढ़ेगी और इसे आपका मैंड भी फ्रेश होगा तो दो सुन इस अभी बातों का ध्यान रखें दोस्वास्त के आखरी में बगवान छोड़ जाएंगी किस धनका में एहंकार करूं जो अंत में मेरे प्राणों को बचा नहीं पाएगी किस तनपे में एहंकार करूं जो अंत में मेरी आत्मा को बोज भी ना उठा पाएगा भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदि सजा हो जाए तो जमानत नहीं होत दोस्तों क्योंकि भगवान शुदेव कर्मों के फल दाता है अगर एक बार शुजा देज आए तो दोस्तों वह सजा आपको भुगत नहीं पड़ती है तो दोस्तों शुबह शाम नित्या आपको भगवान शुदेव और महलक्षमी का अश्मरन करना है आपके जुनकाल में मं जढ एकाल में मुम्रन करना है や और में मुम्रन करना है तोस्तों करे सया एक आपके अव मायाह को खलब में celebrations